हलो वाइस वेलकम टू माई यूटूब चैनल फिटनेस की और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं सोया चंग के बारे में कि इसको कैसे बनाया जाता है इसको खाने के क्या-क्या फायदे हैं और प्लस आपको कितनी कौंटेटी में ये इंटेक करना चाहिए तो चलिए स स्टार्ट करते हैं वीडियो को सोया चंग को सोया बीन से बनाया जाता है सोया बीन का ओल निकालने के बाद जो बाय प्रोड़क्ट बचता है यानि कि जो डिफेटेड सोया बीन का आटा बचता है उससे सोया चंग को बनाया जाता है ये बहुत ही जल्दी पक जाती है पका तो आई ही जलते हैं इसके हम फायदाई भी जान लेते हैं ये हाई इन निर्टरंट होता है इसे शाकाहरी नॉन वेज भी कहा जाता है क्योंकि इसमें नॉन वेज के बराबर ही आपको निर्टरिशन मिल जाते हैं सोया polyunsaturated fat protein omega 3 fatty acid से भरपूर होता है ग्राम बिना पके सोया chunks में 52 ग्राम का प्रोटीन होता है इसके साथ में इसमें 345 calorie होती है 0.5 ग्राम full fat होता है 33 ग्राम का carbohydrates और 13 ग्राम का dietary fiber होता है ये शरीड को कोई extra sugar नहीं देता है ये sodium calcium iron से भी भरपूर है second benefit है ये muscle building में बहुत help करता है आपकी protein का intake हाई होने की बज़ेशन में protein की काफी जादा मात्रा होती है जिसकी बज़े से ये protein का intake बढ़ा देता है आपको पता ही है कि muscle building के लिए carb के साथ प्रोटीन बहुत जादा जरूरी होता है protein muscle build करने और break हुए muscle को repair करने में मदद करत है इसका third benefit है weight loss के लिए soya chunks आपका weight loss के लिए बहुत जादा help करता है protein high होने की बज़े से और इसमें fiber बहुत जादा भरपूर मात्रा में होता है जिसकी वज़े से आपका पेट लंबे समय तक भरा रहता है और आपको भूग कम लगती है और ये metabolism को बहुत तेजी से boost करता है जिसकी वज़े से आपका weight कम होता है आपका fat तेजी से burn होने लगता है और muscle cell develop होते है bodybuilders और athlete के मताबिद protein muscle mass पर सीधा effect डालता है और इससे आपकी training timing भी बढ़ती है training timing बढ़ेगी तो अधी calorie burn होगी और वजन भी तेजी से कम होगा इसका food तरे video को like करें अगर आपको म subscribe कर ले दूसरों के साथ share करें तक